Hello guys, welcome in our channel. और आज मैं लेकर आया हूं एक और मजेदार movie का रिव्यू। यार इस movie के रिव्यूज तो काफी सारे भाई बहन दे रहे हैं, तो आपको पता ही होगा। लेकिन इसके रिव्यू से पहले एक क्वेश्चन मेरा, क्या bollywood हॉलीवुड से बेटर एक्सपीरियंस दे पाएगा, बेटर परफॉर्मेंस दे पाएगा? तो चलिए शुरू करते हैं।
जल, वायु, अग्नि। प्राचीन काल से हमारे बीच कुछ ऐसी शक्तियां हैं जो अस्त्रों में भरी हुई हैं।
तो गाइस, जैसे आपने टीजर देखा तो जितने भी bollywood और रणबीर और अमिताभ बच्चन और नागार्जुन के लवर्स हैं वो सब इस movie को लेके काफी ज्यादा एक्साइटेड हो गए, क्योंकि अभी कुछ घंटे पहले इनका एक एक्सप्लेनेशन वीडियो अपलोड हुआ है, मैंने अभी जस्ट देखा था, तो उसमें एक एक कैरेक्टर के बारे में डिटेल्स दे रहे थे। ये अपनी movie को एक नेक्स्ट लेवल पे लेके जा रहे हैं। यार ये चीज तो मैंने भी नोटिस करी यार, वेरी गुड थिंकिंग यार। लेकिन एक चीज नोटिसेबल या काफी ऐसी चीजें हैं जो नोटिसेबल आगे भी होगी, और इस movie को लेके काफी सारे हेटर्स भी हैं जो कि मैंने कमेंट्स में देखे गाइस, और मैंने खुद नोटिस करने वाली चीज मेरे दिमाग में और मेरे सुनने पे तो आई है जो ये ऑडियो है, क्योंकि मैं एक मार्वल का बिगेस्ट फैन हूँ यार। अगर आपको भी लगे तो मुझे बताना यार, क्या ये साउंड एग्जैक्टली वैसे सुनो, क्या आपको भी वही लगा जो मुझे लगा? शायद। चलिए इसको छोड़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। यार आप कुछ भी कहो, movie को लेके movie बनाने से पहले इन्होंने अच्छे से प्लानिंग करी है। आप VFX, sound, editing से लेके सिनेमैटिक वर्क से लेके कुछ भी ले लो यार, एक्ट्रेस को ही ले लो, जगह जगह से बोरा बिस्तरा इकट्ठा करके एक ही जगह इकट्ठा कर दिया उन्होंने। अब नागार्जुन को ले लो, आलिया का ले लो, पता नहीं किसकी फेवरेट है, रणबीर सिंह को ले लो, बैठे बढ़िया कर रहा है आजकल बैठे, और welcome to the crorepati आप सॉरी अमिताभ बच्चन को ले लो। तो इतने बड़े बड़े नामों के साथ इन्होंने movie का जो स्टार्टअप करा है, अनबिलीवेबल। यानी हीरोज की जो मूवीज बनाते हैं वो कुछ ज्यादा सक्सेसफुल नहीं चली है। हाँ, हालांकि क्रिश मेरे अभी भी दिमाग में बैठी हुई है, क्योंकि that one is the fabulous story यार। उसकी सीक्वेंस निकला और बहुत अच्छा रिजल्ट भी आया उसका bollywood पे। और मैं कहता हूं कि bollywood वर्ल्ड का सेकंड नंबर पे वो इंडस्ट्री है जो बहुत अच्छी कमाई करती है। और वर्ल्ड वाइड अगर कोई स्टोरी निकाले तो उसका रिजल्ट ऑब्वियसली बहुत अच्छा आता है, क्योंकि ये अपने साउंड और शूट्स पे इतना ज्यादा डीपली वर्क करते हैं कि कह सकता है कि इंसान ये लेवल है। तो भाई मेरे दिमाग में सिर्फ एक ही बात चल रही है, अगर पहला पार्ट ना चला ना तो सत्यानाश हो जाएगा। और मेरे हिसाब से तो चलेगा ही, क्योंकि साउथ भी है इसमें, bollywood भी है इसमें, VFX भी है इसमें और स्टोरी लाइन भी है इसमें। तो इन सब चीजों को कॉम्बिनेशन बनने के बाद मजा ही आ जाएगा। बाकी हमारा पब्लिक क्या बोलती है वो तो पब्लिक जानती है गाइस। पब्लिक जैसा रिव्यू देगी हम भी उसी के साथ वैसे ही खड़े रहेंगे यार। और देखते हैं कितना मजा आता है स्टोरी में। और मेन इंपॉर्टेंट जो फोकस रहेगा वो सिर्फ एक कमाई पे होगा मेरा तो, कि यार ये 500 करोड़ से ऊपर कमा पाएगी, let's see यार, क्योंकि ये इंडिया में मोस्टली लोग देखने वाले हैं। इस movie को सिर्फ 6 तरह के लोग ही देखने जाएंगे। पहला जो इन एक्टर्स के फैंस होंगे, दूसरा जो लवर्स होंगे, तीसरा जिनके पास कोई उम्मीद नहीं होगी कि भाई यार यही movie देखनी पड़ेगी, चौथा जो हमारे तरह के रिव्यू व्यूअर्स होते हैं क्योंकि उनको एक्सपीरियंस लेना होता है, वो आपको एक्सप्लेनेशन करते हैं यार, पांचवा वो जिनको उम्मीद होगी कि इसमें कुछ अलग होगा, और छठा वो जिनको इस movie के हेटर्स या मजाक उड़ाना होगा यार, लास्ट और लीस्ट। तो चलो अब बात करते हैं हम स्टोरी लाइन की। तो स्टोरी लाइन कुछ ऐसे है कि ये जितने भी हम स्टार्स देख रहे हैं, जितने भी लोग हैं, ये अलग अलग पावर्स होती है इनके अंदर, ये सारे अस्त्र होते हैं। इन सब का एक मेन अस्त्र वो Brahmastra होता है जिसके ऊपर आपको movie दिख रही है। और ये इसका जो पहला पार्ट है वो रणबीर सिंह के ऊपर है, जिसके पास अग्नि अस्त्र है। और अग्नि अस्त्र की ताकत के बारे में, यानी कि ये पूरा पार्ट फोकस करेगा रणबीर सिंह के ऊपर, उसकी लव स्टोरी के ऊपर, उसकी पर्सनल लाइफ के ऊपर, प्लस वो कैसे उसको रियलाइज होता है कि उसके पास वो ताकत। तो गाइज 9 सितंबर को आने वाली ये movie का मेरे को बेसब्री से इंतजार रहेगा, क्योंकि इसके अभी हाल ही फिलहाल और भी टीजर्स लॉन्च होंगे, और भी बातें निकलेगी, और भी चीजें आएगी, हम बताते रहेंगे। और हमारे साथ जुड़े रहिए इसी फैमिली पे। Thank you for watching this video. If you like this video बेटे मौज कर दे, सब्सक्राइब करके मौज कर दे, और मजा आएगा, और भी रिव्यूज देंगे अब आपको।